सो हे गाइस, जैसा कि हम सबको पता है कि यहाँ पर वर्ल्ड वाइड आज गूगल का सर्वर डाउन हो गया था। एग्जैक्टली मैं बताऊँ तो 11:30 UTC, जो कि यहाँ हमारे इंडिया के टाइम के अनुसार करीब 5 से स्टार्ट हुआ था और 5:30 बजे तक चला था। तो बेसिकली सभी को पता है, मतलब सारे गूगल सर्विसेज बंद थी और मतलब कि मैक्सिमम इम्पैक्ट पड़ा था यूट्यूब पर और बाकी सारी सर्विसेज पर भी, जीमेल पर थोड़ा बहुत इम्पैक्ट पड़ा था, बहुत सारी गूगल सर्विसेज पे मैक्सिमम पे इम्पैक्ट पड़ा था, गूगल सर्च पे कम इम्पैक्ट पड़ा था, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि गूगल सर्च भी नहीं काम कर रहा था उस समय। मैं तो अकाउंट में लॉगिन करना चाह रहा था, वो भी नहीं हो रहा था, मतलब ऐसा वियर्ड एरर आ रहा था। मुझे तो कह रहा था we could not find your Google account. तो अब ये सारी प्रॉब्लम्स थी, लेकिन सबसे मेन रीज़न यहाँ पर ये है कि ये गूगल जो डाउन हुआ था ये क्यों हुआ था। तो इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ पर ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी और मैं तो अभी मूड में भी नहीं था इस वीडियो को बनाने के लिए, लेकिन बनाना पड़ रहा है आपको बस ये बात समझाने के लिए कि क्या रीज़न था ये वर्ल्ड वाइड गूगल के डाउन होने का। तो चलिए मैं ज़रा सा आपको ये इनका ऑफिशियल स्टेटमेंट थोड़ा सा बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं, मतलब आप देख नहीं पाओगे, चलिए कोई बात नहीं, अभी उतना प्रिपेयर होके वीडियो नहीं बना रहा हूँ, बट सुन लो जो मैं आपको बता रहा हूँ। बेसिकली उन्होंने कहा था, जो एग्जैक्ट स्टेटमेंट उन्होंने कहा था कि the root cause of last Sunday's outage was configuration change for a small group of servers in one region being wrongly applied to a large number of servers across several neighboring regions. अब बेसिकली इसका मतलब क्या है, तो देखो गाइस, इसका मतलब ये होता है कि आपके गूगल का जो सर्वर था, अब गूगल का जो सर्वर था उसमें बहुत सारे सर्वर्स रहते हैं। अब किसी छोटे जगह पर मतलब कि एक सर्वर था, स्मॉल ग्रुप ऑफ सर्वर्स जैसा कि इन्होंने कहा है, वहाँ पर एक कॉन्फ़िगरेशन चेंज किया गया था। तो उसी कॉन्फ़िगरेशन चेंज को उसके आसपास के बहुत सारे सर्वर्स में, मतलब कि बहुत सारे सर्वर्स में, वो तो स्मॉल ग्रुप ऑफ सर्वर्स था, लेकिन उसके बगल में जो लार्ज ग्रुप ऑफ सर्वर्स थे नेबरिंग में, उनमें यही कॉन्फ़िगरेशन मतलब कि अप्लाई करने की कोशिश की गई थी, लेकिन कुछ मतलब कि यहाँ पे मिस्टेक हो गई थी और रॉन्गली उस कॉन्फ़िगरेशन को मतलब कि गलती से वहाँ पर अप्लाई कर दिया गया था लार्ज ग्रुप ऑफ सर्वर्स में। तो हुआ क्या कि वो जितने सारे सर्वर्स थे वो उसके कारण जो उनकी जो नेटवर्क कैपेसिटी थी ना, तो वो हाफ कैपेसिटी पर यहाँ पर काम करने लगे। जैसा कि इन्होंने कहा है that error caused those regions to stop using more than half of the available network capacity, जिसके कारण क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा ही मतलब कि नेटवर्क कंजेशन होना स्टार्ट हो गया। और उसके कारण बेसिकली हुआ क्या कि जो हाई बैंडविड्थ सर्विसेज है जैसे कि यूट्यूब और ये सारी चीज़ें, वो सीवियरली अफेक्ट हुई थी। मतलब कि 5 से 5:30 बजे के बीच में मतलब अप्रॉक्सीमेटली यूट्यूब तो बिल्कुल भी नहीं चल रहा था, ठीक है ना, और बाकी सारी चीज़ें भी अफेक्ट हुई थी मैक्सिमम। लेकिन लो बैंडविड्थ सर्विसेज जैसे कि गूगल सर्च हो गया, वो उतनी ज़्यादा अफेक्ट नहीं हुई थी। मतलब कि फिर भी बहुत लोगों के लिए गूगल सर्च भी इवन नहीं काम कर रहा था, कुछ लोगों के लिए काम कर रहा था लेकिन बहुत हाई लेटेंसी के साथ, मतलब बहुत स्लो चल रहा था, ठीक है ना। तो बेसिकली यही प्रॉब्लम थी गूगल के साथ और इसी चीज़ के कारण यहाँ पर google down हुआ था। तो खैर एनीवे, तो खैर अब तो गूगल अप हो गया है, तो खैर अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बेसिकली लेकिन यही कारण था google down होने के पीछे। तो इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए कि आखिरकार क्यों google down हुआ था आज, तो इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया। सो बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करें। बाकी thank you so much for watching.